ओके वेनेवर वी टॉक अबाउट की भाई सबसे बड़ी मूविस कौन सी है तो आपके दिमाग में अवथार, एंड गेम या फिर टाइटनिंग जैसी मूविस आएंगी बट मैं एक चीज कहना चाता हूँ कि ये मूविस बहुत बड़ी और बहुत ज़्यादा पैसा कमाने वाली जरूर है बट ये कभी भी most profitable movies के लिस्ट में नहीं आती क्योंकि हमेशा एक मूवी का profit उसके budget के against देखा जाता है तो आज मैं आपको बता हूँ उन 6 movies के बारे में जो की बहुत ही ज़्यादा profitable बनी अपने लिस्ट के 6th movie है The Evil Dead 1981 वाली येस ये movie मैंने बचपन में CD rent पर लाकर देखी थी यही कुछ 8-10 साल पहले जितना इस movie ने मुझे उस time पर डराया मुझे लगता है आज भी अगर मैं ये movie देखूं मुझे उतना ही हरान करेगी इस movie ने 1981 में $375,000 के budget पर इसके almost 37th time यानि की $14 की कमाई की जो कि इसे दुनिया की कुछ सबसे profitable movies में से एक बनाती है जिसके साथ साथ ये movie पहला कदम था बहुत iconic franchise को बनाने में जिसे देखकर लोग आग भी डरते है अपने लिस्ट की 5th movie है Super Size Me 2004 में आई ये movie एक fast food के बढ़ते side effect और उनके bad markets के बारे में बताती है इसे आप एक documentary type movie समझ सकती हो जिसने सिफ 65,000 dollars के budget पर 6.4 million dollars की कमाई की येस almost 100 times जो कि इस movie को इस दुनिया की सबसे popular तो नहीं बट सबसे profitable movies के list में लाके खड़ा कर देती है आपने ये movie देखी है नहीं अपने list की 4th movie है Halloween 1978 वाली ये उनकुछ movies में से एक है जिसे मैं बहुत desperately देखना चाहता हूँ बट अब तक देख नहीं पाया बट मैं बता दूँ ये movie दुनिया के कुछ सबसे profitable movies में से एक है क्योंकि इसने 325,000 dollars के budget पर 33 million dollars की कमाई की more than 100 times का profit which is insane हमारे list की top 3 movies की बात करें उसमें 3rd number पे है Facing the Giants 2006 की ये movie अब तक मैंने तो नहीं देखी but majorly ये movie football centric है and इस movie की खास बात ये है कि major characters के इलावा इसमें बहुत सारे volunteers का काम किया गया वो volunteers जो की football में experts हैं या फिक जीने football देखना पसंद है उनके लिए कोई भी actor को choose नहीं किया गया याने कि कुछ volunteers जोने पसंद है उनको बुलाया and उन्हें बस इतना कह दिया कि भाई तुम TV पे आने वाले हो तुमें लोग बड़े भर्दे पे देखेंगे तुम theaters में दिखोगे लोग इतने मिमान गए and इस movie ने अपना बहुत बड़ा budget बचा लिया मतलब थोड़ा सा दिमाग लगा कर इस movie ने 100,000 dollars के budget पे 24.65 million dollars की कमाई की which means अपने budget के against 246 times मतलब बवाल जिसके बाद इस list की second movie की बात करें तो ये मेरी one of the favorite movies में से एक है यानि की Rocky 1976 वाली ये movie मैं सबको suggest करता हूँ जिससे भी अपनी light में थोड़ा depressed feel हो रहा है उसे लग रहा है उससे कुछ नहीं होगा तो मुझे लगता है उसे Sylvester Stallone की Rocky ज़रूर देखनी चाहिए और इससे मैंने अपनी top favorite movies के list में भी mention किया है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो देखना ज़रूर जितनी powerful ये movie है उतनी powerful इसने कमाई भी की यानि की 1 million dollars के against इसने 200 million dollars की कमाई की मतलब अपने budget pay 200 times मतलब सोच रहे हो किस level का business है यहां 25 दिन में पैसा double नहीं होता यहां कुछ दिनों में या कुछ महीनों के अंदर पैसा 200 गुना हो जाता है इसलिए cinema का business इतना ज़्यादा बड़ा है और इस movie ने ना सिर्फ हमें powerful courts या फिर motivation वाली videos दिया है बलकि हमें एक tourist place भी दिया है उसका नाम क्या है अगर आपको बता है तो comment box में ज़रूर बताना जिसके बाद अब बात करते हैं अपने list की first position वाली movie याने की Mad Max के बारे में Mad Max 1979 की एक movie थी जिसके franchise आज के time पे भी बहुत popular है और इस movie ने 1979 में George Miller के direction में अपनी first movie लाई और इस time पे उस movie का budget $200,000 था मतलब movie makers ने उस time पे इतने बड़े budget के साथ movie में risk लिया जिसका reward भी उने मिला जहां movie ने 49 million dollars की कमाई की मतलब risk बड़ा तो game भी बड़ा मतलब अपने budget के against to 40 times which is insane again तो guys ये थी कुछ movies जो की अपने time में बहुत ज़्यादा profitable रही है और मैं ये list दिखा कर ये नहीं कहना चाहता कि जितने भी बड़ी movies आई है वो बेफालतू की आई है मेरा इस वीडियो को बनाने का मतलब सिर्फ इतना था कि movies industry कितना ज़्यादा insane कमा सकती है इवन की छोटे budget के साथ भी and one more thing I know इस list में बहुत सारे fluctuation होंगे अगर मैं inflation को जोड़ दू अगर आपको जानना है कि बड़े बड़े directors किस तरीके से सूचते हैं तो आपको मेरी playlist how directors thing जरूर देखनी चाहिए जिसके इलावा किसी और topic पर बात करने के लिए right वाली वीडियो पर क्लिक करें मिलते अपने किसी और वीडियो में टाडा बाई बाई